हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका QUICKFIN में। AMD SECURITY GUARD का एग्जाम डेट आ गया है, चौबीस तारीख को आपका एग्जाम है और सत्रह तारीख को आपका एडमिट कार्ड आएगा। उससे पहले आपको अपना स्लॉट बुकिंग कर लेना है। तो इसका कटअप क्या रहने वाला है इसके बारे में हम डिटेल में जानकारी देखेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। यहाँ पे हम सबसे पहले written exam को देखेंगे। written exam यहाँ पे देख सकते हैं पचहत्तर मार्क्स का आपका written exam है, ऑब्जेक्टिव टाइप होगा, नेगेटिव मार्किंग नहीं है। पच्चीस का कॉम्प्रिहेंशन है, जेन जी के आपका पच्चीस मार्क्स और मैथ पच्चीस मार्क्स। अब यहाँ पे आपको रुक जाना, ये आपको मैंने सिलेबस बता दिया। अब यहाँ से आगे हम चलते हैं। सबसे पहले अब हम आ गए हैं जो आपका नोटिफिकेशन है, details notification AMD security guard का, उस पर यहाँ पे देख सकते हैं सिक्योरिटी गार्ड का जो कि ग्रुप सी का वैकेंसी है, उस पर फॉर्म कितना फिलअप, वैकेंसी कितना था, तो टोटल वैकेंसी टू सेवन फोर था, टू सेवन फोर। You are में वन सिक्स टू था, ई डब्ल्यू एस में वन एट, ओ बी सी में फोर सिक्स और एस टी में टू एट और एस सी में ट्वेंटी, यानी कि बीस फॉर्म एस सी में, एस टी में अट्ठाईस, ओ बी सी में छियालीस, ई डब्ल्यू एस में अट्ठारह, you are में एक सौ बासठ और टोटल दो सौ चौहत्तर सीट है। अब देखिए फॉर्म सबसे ज़्यादा किस में फिलअप हुआ, ये आपको पह-, मैं पहले दिखाता हूँ। अब ये देखिए ऑफिशियली जो फॉर्म फिलअप हुआ वो जो डाटा ऑफिशियल वेबसाइट पे अपलोड किया गया, आप भी जाके वहाँ देख सकते हैं, वो मैं दिखा रहा हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं तीन नंबर में सिक्योरिटी गार्ड है। यहाँ पे टोटल फॉर्म कितना फिलअप किया गया, एक लाख पैंसठ हज़ार नौ सौ चालीस। सबसे ज़्यादा फॉर्म किस में कैटेगरी में फिलअप हुआ है, ओबीसी में, लेकिन हम शुरू से लेके चलते हैं यूआर में देख सकते हैं तैंतीस हज़ार चार सौ बिरानवे, ओबीसी में छियासठ हज़ार तीन सौ तैंतालीस, एससी में इकतालीस हज़ार, एसटी में सोलह हज़ार, ईडब्ल्यूएस में सात हज़ार आठ सौ अठहत्तर और एक्स सर्विसमैन में तैंतीस सौ उनहत्तर फॉर्म है। अब यहाँ पे आपको दो चीज़ को ध्यान में रखना है, ओबीसी का फॉर्म और जनरल कैटेगरी का फॉर्म, और एससी का इकतालीस हज़ार, ओबीसी का छियासठ हज़ार और जनरल का तैंतीस हज़ार। अब आगे चलते, अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपका फॉर्म जो है जनरल कैटेगरी में तैंतीस हज़ार फॉर्म फिलअप किया गया और सीट कितना है एक सौ बासठ, यानी कि सबसे कम कंपटीशन किस कैटेगरी में है, तो जनरल कैटेगरी में सबसे कम कंपटीशन है। उसके बाद अगर आप, आप देखें तो ओबीसी में, ओबीसी ये जो कैटेगरी है इसमें सबसे ज़्यादा कंपटीशन है, यानी कि जनरल से देख सकते हैं वैकेंसी चार गुना कम है, यानी इसमें फोर सिक्स फोर्टी सिक्स ही वैकेंसी है और यहाँ वन सिक्सटी टू है। और जबकि वैकेंसी जो आपका फॉर्म फिलअप किया गया था जनरल में तैंतीस हज़ार फिलअप किया गया है, तो ओबीसी में छियासठ हज़ार, यानी कि वैकेंसी चार गुना कम, फॉर्म डबल भरा गया। एसटी में देख सकते हैं आप ट्वेंटी एट वैकेंसी है और एससी में बीस वैकेंसी, एससी में बीस वैकेंसी में इकतालीस हज़ार, सबसे ज़्यादा कंपटीशन इसमें है एससी कैटेगरी में बीस वैकेंसी में इकतालीस हज़ार फॉर्म। उसके बाद एसटी में आपका सोलह हज़ार फॉर्म है और ईडब्ल्यूएस में अट्ठारह हज़ार पे तीन हज़ार फॉर्म है, तो इसमें कोई ज़्यादा नहीं है, लेकिन सबसे ज़्यादा फॉर्म आपका जो है वो एससी कैटेगरी में कंपटीशन है और उसके बाद ओबीसी में कैटेगरी में कम है। आपको मैं फिर से वैकेंसी वाइज डिटेल दिखा, यहाँ पे देखिए यू आर में कितना 162 फॉर्म और फॉर्म कितना, सीट एक 162 और फॉर्म फिलअप हुआ है तैंतीस हज़ार। ओ बी सी में छियालीस सीट है मात्र 46 और फॉर्म छियालीस हज़ार। कितना ज़्यादा कंपटीशन ओबीसी में आप देख सकते हैं। एससी में 20 सीट है और फॉर्म कितना इकतालीस हज़ार। कितना हार्ड कंपटीशन है आप देख सकते हैं। एसटी में सोलह हज़ार, फॉर्म कितना है अट्ठाईस, मतलब सीट कितना अट्ठाईस और ईडब्ल्यूएस में अट्ठारह में सात हज़ार आठ सौ। इसमें भी अच्छा कंपटीशन है लेकिन थोड़ा कम है, लेकिन सबसे ज़्यादा कंपटीशन एससी कैटेगरी और ओबीसी कैटेगरी में है। अब यहाँ पे आपको मैं दिखा दिया, अब चलते हैं हम इसके सिलेबस पे। अब सिलेबस को देख लीजिए, फॉर्म सिलेबस आपका पचहत्तर मार्क्स का है, लेकिन जो अभी जो आपका पीईटी जो क्वालिफाई किए हैं उसमें से अट्ठाईस हज़ार का, यहाँ पे अट्ठाईस हज़ार टोटल एक लाख बासठ हज़ार में अट्ठाईस हज़ार ही पीटी को क्वालिफाई किया। आप समझ सकते हैं कि अट्ठाईस हज़ार में अगर सबसे ज़्यादा फॉर्म ओबीसी से गया है तो ओबीसी में ही सबसे ज़्यादा लड़के क्वालिफाई किए होंगे। तो इस हिसाब से देखें तो अगर सबसे ज़्यादा अगर कंपटीशन है तो वो ओबीसी कैटेगरी में। ओबीसी कैटेगरी में आपका सबसे अगर कम से कम अगर आपका written exam का क्वालिफाइंग मार्क्स रहेगा फ्रेंड्स तो 80 परसेंट, यानी कि 80 परसेंट आप मान के चलिए कि आपका मार्क्स लाइएगा तभी आपका सिलेक्शन होगा, अन्यथा आपका सिलेक्शन नहीं होगा। 80 परसेंट आपका ओबीसी, एससी और EWS category, general category का आप 75 से 70 परसेंट अगर आपका मार्क्स आ जाएगा तो आप आराम से क्वालिफाई कर जाइएगा। अगर इसको हम परसेंटेज से मार्क्स बेसिस पे लाएं तो आप इस हिसाब से समझ सकते हैं। अगर मार्क्स के बात करें तो अगर 75 में अगर 60 प्लस अगर आप कर रहे हैं तो ओबीसी कैटेगरी से आपका रिजल्ट होगा, अन्यथा नहीं हो सकता। अगर जनरल की बात करें तो जनरल कैटेगरी में अगर आप, आप 50 क्वेश्चन को कर लीजिएगा तो आप आराम से क्वालिफाई कर जाइएगा। वही ये ओबीसी एससी की बात करें तो एससी में भी कंपटीशन काफ़ी है, इसमें भी आपको 55 से 60 के क्वेश्चन के बीच में करना ही होगा। और ईडब्ल्यूएस में बात करें तो ईडब्ल्यूएस का आपको बावन से तिरपन क्वेश्चन कीजिएगा तो इसमें भी आपका हो जाएगा। लेकिन सबसे कम कंपटीशन आपका जनरल में, जनरल में अगर आपका 50 क्वेश्चन करते हैं तो आप आराम से क्वालिफाई कर जाइएगा। कोई इससे अगर कम भी रहेगा तो आप आराम से क्वालिफाई कर जाइएगा, कोई इशू नहीं है। अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you.